मसीन के द्वारा देख रहे हैं इसमें गन्ना डाला जा रहा है और डालते हैं गन्ने से अपने आकरी स्टेप में आ गया है तो अभी इसको छीट करके सीधे बाहर किया जा फिलाल खेतों से निकाली गई ये एक सामने है और इक का आखरी जो प्रोड़क्ट वसता है वो इसका जो खर बोलते हैं इसको सामने नजदी की भासना में खर वो सामने है नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आपका अपने इस वीडियो में तो गन्य से गुण को कैसे लास्ट इस्टेप में लाया जाता है उसका मैं आपको वीडियो बताऊंगा फिलाल मेरे सामने हैं ये भाई साब क्या ना में आपका आप यहां पर काम करते हैं कितना समय हो गया यहां कुशि नगर में आप इसके पहले आए थे हां उससे पहले हम दूमरी में थे तो चार-पान साल से आप किसी से सीखे ही होंगे यह आम सीखे दे दूसरे हो सभी हमारा भी उसका अच्छा तो यह बता है गन्ना खेतों से निकालने के बाद से क्या-क्या प्रोसेस होता है पहले प्रोसेस पूरा पता दीजिए जैसे गन्ना आता है उसके बाद में मसीन में पिड़ता है फिर मसीन में तो यहां बोरे में रख करके लाजटे बेज देता है फिलाल यह गन्ना लगा हुआ यहां पर ठिक और अभी हम चलते हैं जहां इसकी फिराई होती है दोस्तों यह आप देख रहे हैं काफी बड़ा प्लॉट है यह और यहां प्लॉट से दो दो ट्रैक्टर लगे हुए हैं ट सबसे पहले गन्ने को हम मशीन के द्वारा उसकी अच्छे से पेराई कर लेते हैं और पेराई से मिले हुए लिक्विट को एक बड़े से टैंक में डाल देते हैं यह जो टैंक होता है यह सिमेंटेड होता है और इस सिमेंटेड टैंक के नीचे हम एक होल की होते हैं उस होल के मादम से हम पाइप के द्वारा इसे पहले टैंक के पहले करहे के पास पहुचाते हैं जो पहला करहा होता ह है उसमें हलकी आच हम देते हैं ताकि जो ज्यादा गंदगिया है यहीं पर बाहर में रूपदा कर देता है यह पहला करहा है जो आप सामने देख रहे हैं इसके बगल में तीन करहाई रखे यहां ह acompa लेक्रहा आपने के विझाएं आस के आघंवा पालता है इन फिर यहां पर और इसकी सफाई होती है और लाश्ट में बचता है यह चौता करा जहां पर देख रहे हैं कि इतना मेहनत हो रहा है लगातार इसको चलाना पड़ता है क्योंकि एक समय होता है जब इस गर्णे से निकले रश का आखरी बार मरमत किया आता है जो गुड में परिवर्त होता है व इसको चलाने से मतलब क्या इसा होता है कि बन जाता है तो फिलाल जब निकालते होंगे तो क्या हो जाएगा जल जाएगा और जल जाएगा तो फिर खराब हो जाएगा तो यहां के बास इसको निकाल करके इस पर डालेंगे यहां पर चलाना पड़ता है अच्छा इसमें कुछ केमकरी मिलाते हैं क्या हां यह क्या चीज है अच्छा तो दोस्तों यह देखें इसकी सफाई करते हैं और सफाई करने के बाद से इसको बराबर इस पे निकाल देते हैं इस पे निकालने के बाद से आप यह देख रहा है असली आखरी रूप में अपने गुड़ा जाता है तो जिसको आप अपने घरों में दुकानों में देखते ह मरमत हो रहे हैं यह बिल्कुल आटे की तरह इसको माजा जा रहा है और आटे की तरह माजने के बाहत से हमारे सामने एक बेहतरीन रूप देते हुए गुड़का तो यह था गन्ने से बनाए हुआ रूप